नमस्कार बच्चों! केसे हो? अच्छे हो ना? महेंदी स्कूल द्वारा आयो जीत ओनलाइन तास में सभी बच्चों का खोब-खोब स्वागत करती हूँ। तो आज हम कौनसी कक्षा लेंगे बच्चों? कौनसी लेंगे? आज हम कक्षा चोथी। कौनसी कक्षा लेंगे? कक्षा चोथी। हमारा विशय कौनसा? हिंदी। कौनसा विशय लेंगे? हिंदी। तो बच्चों कुछ सीखने से पहले आज हम एक सू विचार लेते हैं। क्या लेते हैं? सू विचार। सू विचार यानी अच्छे विचार। तो यहाँ पर देखते हैं कि जिस बात से डर लगता हो उस शेत्र में अपना ज्ञान बढ़ाना आरंब कर दो। डर अपने आप पाग जाएगा क्योंकि डर सदेव अज्ञानता से ही उपचता है। तो यह सू विचार में बच्चों कहा है कि जित बात से डर लगता हो उस शेत्र में अपना ज्ञान बढ़ाना आरंब कर दो। तो उदारर के तोर पर आपको बात करूँ कि का क्लास में कई बच्चे ऐसे हैं जो ऐसी थारडा कर बेटे हैं कि मुझे यह सबजेक्ट है यह विशय नहीं आता है। ऐसा होता है ना आम तोर पर आपको गनित जैसे विशय में इंग्लीज आधि यह दोनों विशय में अधिक दिक्कत होती है। होती है ना कई बच्चे कहते हैं मुझे इंग्लीज पढ़ना नहीं आता। मुझे यह गनित में यह चो प्रेशन है नहीं आता। कई बच्चे कहते हैं मुझे हिंदी पढ़ना नहीं आता, तो बच्चों आपको जिसमें भी, जिस विश्वे में भी आपको नहीं आता हो, डर लगता हो, उस शेत्रों में आपको अधिक महनत करनी होगी, तो ही आप बच्चों आगे बढ़ पाएंगे, आगे बढ़ना है न आपको, तो यह सुविचार के मात्यम से मैं आपको यह बात कह रही हूँ, कि आपके जीवन में भी आपको जित बात से डर लगता हो, उस सेत्र में आपको क्या करना है, अपना ज्ञान बढ़ाना का आरम कर दो, आप जिस विशय में, जिस भी जगा आपको लगे कि यहाँ पर आपको डर लगता है, लेकिन उसमें अधिक आप क्या करो, ज्ञान बढ़ाओ, यानि कि अधिक से अधिक उस विशय में सजग रहो, तो आपको क्या होगा, अज्ञानता से ही उपचता है, तो यहाँ पर कहा गया कि जिस बात से डर लगता हो, उस शेत्र में अपना ग्यान बढ़ाना आरम कर दो, डर अपने आप भाग जाएगा, क्योंकि उस शेत्र में हमें कई ऐसे विशय है, कि यह विशय नहीं आते है, उसमें नहीं मारक आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, आप उस विशय के बारे में अधिक से अधिक माहिती ले, उस विशय को रस पूर्वक आप पड़े, तो आपको क्या होगा, आपको ग्यान भी बढ़ेगा और डर अपने आप भाग जाएगा, क्योंकि डर सदिव अज्ञानता से उपचता है, हमारा जो मन है, डर लगता है जिस विशय में, वहोग डर का यही कारण है के अज्ञानता, उस विशय में हमें नहीं आता है, एसा होने के कारण हमें डर लगता है, अगर इस विशय में हम सभी हमें माहिती होती है, और उसे हमने अच्छी तरह पढ़ लिया होता है, तो हमें डर नहीं लगता, तो डर सदिव अज्ञानता से ही उपचता है, यानि जिस विशय के बारे में हमें पूरी जानकारी न हो, इससे अज्ञानता होता है, उसे अज्ञानता ही उपचता है, इस प्रकार हमारे जीवन में भी बच्चों, यह सुविचार के मात्यम से मैं यह कहना चाहती हूँ, कि आपके जीवन में भी आपको जिस विशय में, आपको डूटी लगे कि यहाँ विश्य मुझे नहीं हाता उसमें अधिक से अधिक महनत करकर आप उसमें पारमगत हो जाओ हो जाएंगे न तो यहाँ बात सभी सुविचार के माद्यम से आपको कहना चाहती हूँ सभी बच्चे समझ भी गए होगे समझ गए होगे न अब आगे बढ़ना है न महनत करेंगे न सभी विश्यों में कोई बच्चा यहाँ नहीं कहें कि मुझे यहाँ विश्य नहीं आता यहाँ नहीं मुझे समझाता लेकिन बच्चो आप अधिक से अधिक यहाँ विश्य में महनत करोंगे तो आपको जरूर वह विशय आ जाएंगा तो चलो आगे बढ़ते हैं पुन्रावर्तान एक आपने अगले तास में क्या सीखा उसकी पहले थोड़ी बातचीत करते है फिर आगे बढ़ते हैं तो बच्चो हमने अगले तास में पुन्रावर्तान एक में हिंदी किंती अंक में थी वह आपको शब्द में लिखनी थी और फिर क्या सीखा आपने कौन बताएगा फिर फिर हमने चित्रो देखकर नीचे क्या लिखना है? चित्रो अधारित शब्द लिखना है कि चित्रो में क्या दिया हुआ है? वह लिखना है वह सिखा था शिखा था ना? कई सारे चित्र भी हमने देखे थे देखे थे ना? कि यह चित्रो को क्या कहते है? यह चित्रो को क्या कहते है? तो यह चित्रो देखकर नीचे शब्द पूड़ कीजिए किया था ना हमने? तो चलो आगे बढ़ते हैं बढ़ना है ना? तो आज हम पुन्रा वर्तान पहला में प्रश्ण तीसरा लेंगे तीसरा प्रश्ण ही ना? तो चलो आगे बढ़ते हैं आगे देखिए कि उपर के चित्रो के आधार पर पाच वाइक्य बनाईए और लिखिए क्या करना है? हमने पुन्रा वर्तान एक में जो चित्र देखे थे उसमें से कोल भी चित्र आधारित आपको वाइक्य बनाने हैं एसा नहीं है कि इस वीडियो में मैंने जो भी लिखा है वही लिख डालो आपको चित्र में कोई भी चित्र एक पसंद कर सकते हो और वह पक्षी, फल, वस्तू, आधी, आधारित आपको वाइक्य बनाने हैं आपको वाइक्य बनाना बहुत पसंद है ना तो यहाँ पर हम पहले उदाहर और लेते हैं फिर किस तपरकार आपको वाइक्य बनाने हैं वो भी मैं सिखला दूँगी ऐसा नहीं कि इसमें लिखा है वही आपको बनाना है एसा नहीं है तो यहाँ पर देखे पहला वाइक के है उदार अर्टे के दोर पर घर में लोग रहते है तो यहाँ पर बच्चो क्या लिखा है कि घर में लोग रहते है हमारे चीतर में घर था न तो उसकी आधारित यहाँ वाइक क्या है उसी प्रकार दूसरे चीतर की ओरम बढ़ते है यहाँ पर पहला है वाइक क्या मचली पानी में रहती है तो यहाँ पर मचली का भी चितर था तो आप यह भी वाइक के बना सकते है की मचली पानी में रहती है जल भी लिख सकते है पानी भी लिख सकते है मचली जल में रहती है उसी प्रकार आम का भी चितर था था ना आम खटे है आपको मीठा करना है तो मीठा भी लिख सकते है किस प्रकार लिख सकते है तो आम मीठे है आम कच्चे है आम का रंग पीला है इस प्रकार आप ऐसे वाइक के बना सकते हैं उसी प्रकार तीसरा देखे मुझे सर्बत पसंद है तो यहाँ पर बच्चो शर्बत का जो चितर था ना मुझे शर्बत पसंद है तो इस प्रकार ऐसे वाइक के बना सकते हो कि शर्बत का रंग हरा है अब चोथे वाइक के और आगे बढ़ते हैं तोता हरे रंग का है तो यहाँ पर तोते की बात की गई है कि तोता हरे रंग का है तोता मुझे बहुत पसंद है एसा भी लिख सकते हो अब आगे जाते हैं पालू जंगल में रहता है एसा भी लिख सकते हो कि बालू का रंग पालू का रंग काला है इस प्रकार पर लिख सकते हो तो इस प्रकार बच्चो के चित्र आधारीत हम वाईक्य किस प्रकार बनाने है वह सीखते है आगे देखे यहाँ पर चित्र में कितने सारे चित्र आपको स्वापोती में थे थे न उसमें पहला चित्र यहाँ पर देखें स्क्रीन पर पहला चित्र बकरी का है किसका है बकरी का तो यहाँ पर आप क्या वाच्चे बनाएंगे कौन बताएगा बकरी बेबे करती है और कौन सा वाच्चे बनाएंगा मेरे घर के पास बकरी जा रही है एसे भी वाच्चे बना सकते हूं अब दूसरे चित्र क्यों और जाएंगे यहाँ पर दूसरा चित्र देखें तोलक का है तो तोलक से आप क्या वाच्चे बनाएंगे मेरा पाई टोल बचा रहा है मेरी बहें टोलक बचा रही है तीसरा चित्र देखें तीसरे चित्र में क्या दिखाई दे रहा है तित्ली क्या दिखाई दे रहा है तित्ली तित्ली का रंग रंग बे रंगी था पाग में तित्लिया थी इसे वेवार क्या बना सकते हो आगे देखें आपको किस प्रकार वाइक के बनाना है वो हमें आपको बतला रही है आगे चित्र है आपको किसे बीवाइक के बना सकते हो के गिलरी उचल कुद कर रही ही थी दूसरा चित्र त्यान से देखो दूसरे चित्र में आम है क्या है? आम का चित्र है हमने आम का पढ़ा था ने? आम खटे है आम मिठे है आम का रंग पीला है आम मुझे बहुत पसंद है कोई भी आप चित्र आधारीत वाइक्या लिख सकते है तीसरा चित्र देखिए तीसरे चित्र में निम्बू है तो आपको पता ही है कि निम्बू का स्वाद कैसा है? कैसा है? खटा है तो आप ये भी लेख सकते है कि निम्बू का स्वाद खटा है निम्बू का रंग भी लिख सकते हो कि निम्बू पीले रंग का है, फिर क्या लिख सकते हो, वाइक्या, निम्बू गोल है, इस प्रकार आप अनेक प्रकार के वाइक्या बना सकते हो, बना सकते हो, तो इसी प्रकार आपको चित्र आधारित क्या करना है, वाइक्या बनाने, बनाएंगे न, आगे देखिए, वर्ड को पढ़िए और लिखिए, तो यहाँ पर हिंदी वर्ड दिये हुए है, तो उसे क्या करना है, देख देख कर पढ़िना है, क्या करना है बच्चों, देख देख कर वर्ड को पढ़िना है, तो पढ़ने की शुरुआत करते है, को, उसके सामने क्या है, फो, को उर फो, तो नू वर्ड में फर्क है, उसी प्रकार पो, यो, तो, डो, ठो, ठो, मो, पो, तो, गोट, यहाँ पार यादे की गो उर्ड है, यहाँ पार व और चो है, यहाँ पार ल और चो है, यहाँ पार श और ग्यो है, तो यहाँ पार आपको बच्चो वर्ड में जो फर्क है, वहाँ आपको समझने के लिए यहाँ पार आपको देख देख कर आपकी स्वापोती में वर्ड लिखने हैं, यहाँ पार को, यहाँ पार फो, यहाँ पार पो, यहाँ पर यो, यहाँ पर टो, यहाँ पर डो, यहाँ पर ठो, यहाँ पर धो, यहाँ पर मो, यहाँ पर भो, यहाँ पर घ, यहाँ पर ध, यहाँ पर व, यहाँ पर च, यहाँ पर ल, और यहाँ पर ज, और आखरी में श, और ग्या है वर्डों को उसमें अलग, वर्ड में उच्चारण में और लिखने में अलग है तो यहाँ फर्क मिटाने के लिए, यहाँ पर आपको अच्छे अक्षरों में क्या करना है बच्चों? लिखना है किसमें? आपकी स्वापोथी में लिखेंगे ना? वेरी गूड, अब आगे बढ़ते हैं बच्चों आगे देखें कि नीचे दिये गए वर्डों का उप्योग करके शब्द बनाएं तो यहाँ पर वर्ड दिये हैं उसकी आधारित उदाहरर के तूर पर शब्द दिये हैं क्या दिये हुए है बच्चों? शब्द तो यहाँ पर शब्द दिये हुए है को तो को से कमल को से कमल कमल से आप कोई भी शब्द लिख सकते हो कोवा कच्चुआ कलर इस प्रकार आप कोई भी कसे लिख सकते हो आपकी सहली का नाम कसे हो तो वह भी लिख सकते हो केलाश कबुतर काजल इस प्रकार लिख सकते हो आप तो यहाँ पर दूसरा वर्ड म कौन सा वर्ड है म मसे मकान मसे मकान मचली मगर मटर आप मसे कोई भी शब्द लिख सकते हो इसी प्रकार प पसे पतंग पपिटा पानी पानी पंकी पायाल पंगाट कोई भी शब्द पसे लेख सकते हो उसी प्रकार रो रसे रसी रस राम रत रसे रसी रस रस राम रत कोई भी शब्द आप लिख सकते हैं कसे आपको कोई भी वर्ड लिखना है मसे आपको जो लगे वह लिखना है पसे भी आपको कोई भी लगे वह लिखना है रसे रसी इसी पकार आपको ऐसे वर्ड लिखने लिखेंगे ना आगे बढ़ते हैं तो हमारा यहाँ पुन्रा बढ़तने यही तक हम रखेंगे आपको आपके ग्रूह कारिया में यही तक ही लिखना है, लिखेंगे ना पैंसिल से अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखें नाम मक्वाडा माही एन रोल नंबर 31, किटलो छे? 31 तो माही बेन होमवर्ग करे छे तो पिला माही बेन छे थोड़क दिवस पिला शरूहत मा होमवर्ग नोता करता परन्तु हवे दरोज ही होमवर्ग ना फोटा मोकले छे, तो बद्धा गल्स ने मारी विनंती छे कि तमे नियमित होमवर्ग करो अने फोटा मोकलो तो तमे आरे उपड नाम अन्ने रोल नंबर सेल्ट तमारू वीडियो मा आवशे आवशे ने? कर्ष्वन बद्धा ओमर गल्स वेरी गिउत्तो आपणे माही बेनने ताडियो ना गड़ गड़ाती अपिनंदन पाठव शू पाठवू छे ने? खूब खूब अपिनंदन माही बेन कि तमे दरोज होमवर्ग करो छो करो छो ने? आरी ते बद्धिच मारी विद्धियार्थी मित्रों ने अपपिल छे कि तमे पर माही बेननी जेम नियमित अने दरोज होमवर्ग ना फोटो मोकलो मोकल सो ने? आवी दिते माही बेननी जेम तमार उपर नाम जोओ छे ने? वेरी गूड तो माही बेनने खुप खुप अबिन अंदन बद्धा पाठ वी दियो तालियो ना गड़गड़ा थी वेरी गूड तो मेरा वीडियो सबी बच्चों ने दीखा, सोचा, समझा और सभी बच्चों का तहे दिल से धन्यवाद और आभार व्यक्त करती हो और कोई बच्चों को अभी भी नहीं समझ में आता क्या लिखना क्या नहीं तो वह मुझे फोन भी कर सकते है, मेसेज भी कर सकते है और सभी बच्चों से अपील है कि आप हर रोज वीडियो देखे और होमवर्थ मुझे फोटो सेंड कीजिए धन्यवाद आभार